स्वागत है आप सभी का Result Mitra पर। मेरा नाम रहबर नवाज है और आप देखना शुरू कर चुके हैं भारत का भूगोल। भारत के भूगोल की श्रृंखला में हमने मानसून के बारे में पढ़ा और मानसून के बारे में मुझे पूरा विश्वास है कि आपने अब तक बेहतर तरीके से मानसून की तैयारी कर ली होगी। ये मानसून का सेशन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था क्योंकि भारत के भूगोल में मानसून के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी पर मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ऐसे में ये जो श्रृंखला हमारी चलाई जा रही है, आप भली भांति परिचित हो कि इसकी कितनी महत्ता है यूपी पीसीएस एग्जामिनेशन या अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन और साथ ही साथ RO ARO के एग्जामिनेशन के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है। तो आइए आज की क्लास में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है भारतीय मृदा तथा उसके प्रकार। भारतीय मृदा तथा उसके प्रकार के बारे में हमें जानना है। क्या होती है भारतीय मृदा और क्या होता है इसका प्रकार। लेकिन आज की जो वीडियो है हमारी वो है मृदा के बारे में। आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हो क्या कि मृदा कैसी होती है आपके क्षेत्र की, किस प्रकार की मृदा पाई जाती है और उसमें कौन से फसल उत्पादन किए जाते हैं। ज़रा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपके वहाँ बारिश कैसी होती है, ज़्यादा बारिश होती है या मिनिमम होती है, आप राजस्थान से हो, कहाँ से हो, ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देखिए मृदा जो होती है ना, मृदा का निर्माण जो होता है वो जनक शैलों से होता है। अब ये जनक शैल क्या है सर? देखो क्या होता है कि पहले पत्थर होते हैं, पठार होते हैं। अब ये पत्थर पठार जो होते हैं इनको ही अपक्षयित करके यानी टुकड़े टुकड़े में ये क्या होंगे, टुकड़े टुकड़े में बढ़ जाएंगे। अब फिर इसके बाद इसमें क्या होगा, अपक्षय होगा। क्या होगा, अपक्षय। अपक्षय की प्रक्रिया होगी और इस अपक्षय की प्रक्रिया से ही क्या होगा कि धीरे धीरे ये कण जो हैं वो टूट करके मृदा का निर्माण करते हैं। लेकिन क्या सिर्फ अपक्षय की प्रक्रिया और चट्टान के टूटने फूटने से ही मृदा का निर्माण होता है, क्या उस पर किसी और चीज़ का प्रभाव नहीं होता है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखो जहाँ जैसी जलवायु, जहाँ जैसी जलवायु जलवायु वहाँ वैसी मृदा पाई जाती है। ठीक है, जैसे अब मान लो कि भारत का यह क्षेत्र है, अब मैं यहाँ बना रहा हूँ, जरा मैप देखिएगा।
ये आपका दक्षिण भारत का इलाका है। अब आप ये बताओ कि आप जानते हो इस दक्षिण भारत के इलाके में जो पश्चिमी घाट है, जो पश्चिमी घाट है, ये वाला इलाका पश्चिमी घाट का, ये पश्चिमी घाट में सर्वाधिक वर्षा होती है। किससे? मानसून से। मानसूनी पवनें जब आती हैं तो वर्षा करती हैं, ठीक है, मानसूनी पवनें वर्षा करती हैं। अब जहाँ सर्वाधिक वर्षा, अब यहाँ देखो जहाँ सर्वाधिक वर्षा वहाँ क्या होगा? मृदा का निक्षालन होगा, मृदा निक्षालित होकर के नीचे जाएगी और ऐसे में क्या होगा, इसकी ऊपरी परत में आयरन, आयरन और कैल्शियम बढ़ जाएंगे और इस मृदा को कहा जाएगा कौन सी मृदा? लैटेराइट मृदा। और लैटेराइट मृदा किसके लिए जानी जाती है? काजू की कृषि के लिए जानी जाती है। तो देखो यहाँ पे जो एक उदाहरण के रूप में बात कह रहा है कि मृदा एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है। पहले तो इसी पॉइंट को समझ लेते हैं भैया। देखो प्रकृति ने मनुष्यता के जीवन यापन के लिए बहुत सी व्यवस्थाएं की हैं, उन्हीं व्यवस्थाओं में से एक ना मृदा है, क्योंकि अगर मृदा ना होती तो फिर खनिज संसाधन पड़े रह जाते और हमारे पास अगर ये मृदा की उपलब्धता ना होती तो ना फसल होते, ना खनिज संसाधन होते और ना ही खाद्यान्न की उपलब्धता हो पाती और न मनुष्यता अपने शरीर की ऊर्जा की आवश्यकताओं की पूर्ति कर पाता। तो इसलिए मृदा एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन हो जाती है। लेकिन कई बार आपने देखा होगा इस मृदा का दुरुपयोग भी किया जाता है, इस मृदा का अत्यधिक खनन किया जा रहा है, अत्यधिक सिंचाई का प्रयोग, अत्यधिक खादों का प्रयोग करके मृदा को बर्बाद किया जा रहा है। साथ ही साथ आप मृदा के बारे में यह भी जानते हो, मुझे पूरा विश्वास है कि आपके क्षेत्र में क्या होता है ना कि मृदा के ऊपरी परत के कटाव ज़्यादा देखे जाते हैं, हर जगह देखा जाता है। ये क्या होता है सर? ये ये होता है कि मृदा को ऊपरी परत काट काट करके वो किसी और जगह डंप की जाती है, यानी किसी का खेत गड्ढा है तो कहीं और से मिट्टी निकाल के वहाँ भर दी गई, तो वहाँ का इलाका, वहाँ की ह्यूमस तो नष्ट हुई ना, वहाँ के जीव जंतु नष्ट हुए जो सूक्ष्म जीव जंतु पाए जा रहे थे मृदा में। तो ऐसे में ये काफ़ी मृदा के लिए हानिकारक हो जाता है। तो मृदा क्या है? एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है। लेकिन मृदा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो मृदा शब्द की जो उत्पत्ति है ना वो सोलम भाषा से हुई है, जो कि लैटिन, लैटिन भाषा है, सोलम शब्द से हुआ है, ठीक है, सोलन शब्द से हुआ है, समझ रहे हैं, जिसका तात्पर्य क्या है? फर्श। देखो इसके मृदा के बारे में दो वैज्ञानिक हैं, भूवैज्ञानिक बैकमैन और ब्रैडी, वो कहते हैं मृदा वह प्राकृतिक पिंड है जो विच्छेदित और अपक्षयित खनिजों और कार्बनिक पदार्थों के विगलन से निर्मित पदार्थ है जिसकी परिवर्तनशील मिश्रण से परिच्छेदिकाओं के रूप परिच्छेदिकाओं के रूप में मृदा संश्लेषण का निर्माण हुआ है। अब ये परिच्छेदिका क्या होती है सर? देखो, ये मृदा का एक टुकड़ा मैं ले रहा हूँ। अब इसमें जो इसका ऊपरी टुकड़ा है, ऊपरी टुकड़ा उसको कहते हैं आप, इसको आप कहेंगे, थोड़ा सा पेन दिक्कत कर रहा है, आप इसको समझ लीजिएगा ज़रा, लिख रहा हूँ मैं, पेन टैब आज काम नहीं कर रहा है थोड़ा। ये मृदा जो है ना, मृदा का ऊपरी जो संस्तर होता है, अभी त्रिकोण मैंने बनाया है, इसमें जो ऊपरी संस्तर है उसमें ह्यूमस की मात्रा पाई जाती है और ऐसे ही करके मृदा परिच्छेदिका बनती है। जैसे अगली स्लाइड पे ये देखिए, ये क्या है आपकी मृदा परिच्छेदिका है, यानी सबसे ऊपर आप क्या देख रहे हैं, क्रस्ट, फिर उसके बाद क्या देख रहे हैं, दूसरा संस्तर, फिर तीसरा संस्तर, और फिर नीचे के क्रम में आपने देखा ये बेडरॉक, यानी कह रहा है कि ये मूल चट्टानें हैं। इन्हीं से धीरे धीरे अपक्षयित होकर के ये पार्ट सी का, पार्ट बी का और पार्ट ए का निर्माण हुआ है। ठीक है, तो इनके बारे में ये बैकमैन और ब्रैडी ने कहा है कि मृदा एक प्राकृतिक पिंड है जो विच्छेदित और अपक्षयित खनिज पदार्थों का एक संगठन है। ये विच्छेदित और अपक्षयित क्या होता है, यानी वही कि बड़े-बड़े चट्टानों को तोड़ मरोड़ करके जो छोटे-छोटे कण हुए उनके ही कार्बनिक फॉर्म से इनका निर्माण हुआ है। लेकिन पृथ्वी का एक पतले परत के परत के रूप में ये जो मृदा होती है ना, एक आवरण की तरह ढकी होती है पृथ्वी को। ठीक है, अब जल और वायु जब इसमें मिल जाता है तो उसके मिश्रण से क्या होता है, पौधों के लिए पोषक तत्व का निर्माण प्रारंभ हो जाता है। तो इसलिए हमारी जो मृदा है वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है फसलों के उत्पादन के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ आप देख रहे हैं मृदा के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक। क्या सिर्फ चट्टानों से ही मृदा का निर्माण होता है? तो जवाब मिलेगा आपको नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो सर कैसे होता है? देखो, एक तो होता है कि भाई चट्टान होना चाहिए और इसके टूटने और फूटने से मृदा का निर्माण हो। दूसरा ये बताओ, समय भी तो महत्वपूर्ण है ना, समय भी तो इम्पोर्टेंस रखता है। क्या मृदा तुरंत बन जाएगी? जवाब है नहीं, एक समय अंतराल के बाद ही मृदा का निर्माण होता है। भाई ये जो पर्वत टूट फूट रहे हैं, ये छोटे छोटे कणों में तब्दील हो रहे हैं, वो धीरे धीरे बारीक होंगे तब ना मृदा का निर्माण होगा। अब ऐसे में ये जो बारीक होते हैं धीरे धीरे कण, यही क्या करते हैं, आपका समय लेते हैं। ठीक है, तो समय का महत्वपूर्ण स्थान हो गया। फिर वही बताओ अब यहाँ पे तुम कि ये आपका दक्षिणी भारत है और ये वाला इलाका आप देख रहे हैं पश्चिमी घाट पर्वत का है। अब यहाँ क्या होता है, सर्वाधिक दक्षिण पश्चिम मानसून पहुँचती है। अब यहाँ पे सर्वाधिक क्या होता है, बारिश करती है इस क्षेत्र में, सर्वाधिक बारिश होती है। जहाँ सर्वाधिक बारिश, तो ये बताओ अब ये मृदा का जो संस्तर है, ये मृदा के संस्तर का ऊपरी जो परत है इसमें पाए जाने वाले ह्यूमस नीचे निच्छालित हो जाएंगे कि नहीं निच्छालित हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएंगे। तो ऐसे में जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ ऊपरी मृदा परत जो होता है ना, उसमें ह्यूमस की मात्रा नहीं रह जाती। किसकी मात्रा नहीं रह जाती? ह्यूमस की मात्रा नहीं रह जाती। क्या बोलते हैं? ह्यू ह्यूमस ह्यूमस यानी जैव पदार्थों का ही न्यूट्रिशियस होना, यानी अत्यधिक पोषक तत्वों का मिलना ही ह्यूमस कहलाता है। अब देखिए जहाँ जनक शैल जहाँ मिट्टी का आधारभूत खनिज और पोषक तत्व देते हैं, वहीं जलवायु मिट्टी के निर्माण में रासायनिक और जैविक क्रियाओं को प्रभावित करता है, जिसके साथ साथ आप देखेंगे पैतृक शैल, जलवायु, वनस्पति, भूमिगत जल और सूक्ष्म जीवों का भी महत्वपूर्ण योगदान है जो मृदा के निर्माण को प्रभावित करते हैं। अब आप कहोगे कि सर सूक्ष्म जीवों का क्या योगदान है जो मृदा के निर्माण को प्रभावित करते हैं। अब ये बताओ कि ये आप अपघटक का नाम सुने हो। अब जैसे क्या हुआ कि कोई पेड़ पौधा हुआ, बताओ ये पेड़ पौधा है, कोई कोई जानवर है, अलग अलग, ये मृत हो गए, मर गए। अब मरने के बाद क्या होता है ना कि सड़न पैदा होती है, गलन पैदा होती है। किसी का भी शरीर हो, चाहे जीव निर्जीव, धीरे धीरे सड़ता है, ठीक है। अब उस सड़ने के क्रम में उसको खाने वाले कुछ सूक्ष्म जीव होते हैं जिनको अपघटक कहते हैं, डिकम्पोजर कहते हैं। सोचो अगर ये ना हो तो ये इतने बड़े बड़े शरीर जो हमारे हैं, जो अलग अलग जानवर हैं, वो पड़े नहीं रह जाते प्रकृति पे। तो प्रकृति ने उसका भी इंतज़ाम कर रखा है। उसके लिए क्या किया है, उसने अपघटकों को बनाया है, वो उन्हें अपघटित करके उनके जटिल फॉर्म से सरल फॉर्म में बदल करके वापस मिट्टी में मिला देते हैं, ठीक है। इतना पॉइंट आप जान गए। अब हम बात करेंगे कि आखिर इन पर और किन चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। देखिए इन पर वनस्पतियों का भी महत्वपूर्ण योगदान है। वनस्पतियां क्या करती हैं ना, वनस्पतियां इस पॉइंट पे आप देखिए कि वनस्पतियां मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा सुनिश्चित करती हैं। अतः मिट्टी जलवायु वनस्पति में परस्पर संबंध पाया जाता है। यानी जैसी जलवायु, अब जहाँ जैसी जलवायु होगी वहीं पे आप क्या देखेंगे, वहाँ पे वनस्पति भी वैसा ही पाया जाएगा, वनस्पति भी वैसा ही पाया जाएगा और उसके साथ ही साथ उस क्षेत्र की मृदा भी उसी प्रकार से संगठित होगी। जैसे यहाँ मैप में एग्जाम्पल में देखिए, आप देखिए सदाबहार वन कहाँ पाए जा रहे हैं, सदाबहार वन इन्हीं क्षेत्रों में पाए जा रहे हैं, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट। क्यों? क्योंकि यहाँ सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा होने की वजह से वनस्पतियां यहाँ पे तेजी से विकसित हुई हैं, लेकिन लेकिन क्या हुआ है, मृदा के ऊपरी परत के ह्यूमस तत्वों का निक्षालन होकर के नीचे चले गए हैं सारे तत्व। तो ऐसे में ये जो अधिक बारिश वाले क्षेत्र हैं वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे मृदा उपजाऊ नहीं होती है, सिर्फ बड़े वृक्ष उग सकते हैं, क्योंकि बड़े वृक्षों के जड़ लंबे होते हैं और उनके लंबे जड़ों को ये मृदा परिच्छेदिका की जो सेकंड लाइन होती है ना, जिसको कहते हैं संस्तर ख, संस्तर ख, ये संस्तर ख इनको पोषक तत्व देता है, क्योंकि ऊपर से निच्छालित होकर पोषक तत्व इसी संस्तर ख में आ जाते हैं। ठीक है, अब देखिए इसके साथ ही साथ वहाँ की जो उच्चावच होते हैं वो भी प्रभावित करते हैं, जलीय दशाएं प्रभावित करती हैं मिट्टी के गठन को तथा पीएच मान आदि विशेषताओं को भी निर्धारित करते हैं। ये पीएच मान क्या होता है सर, इसको भी हम आगे समझेंगे, ठीक है। लेकिन देखिए ये सूक्ष्मजीव के बारे में अभी जो हमने पढ़ा वो ये लाइन कह रही है कि सूक्ष्मजीव अपक्षयित पदार्थ का वियोजन करते हैं तथा अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करते हैं, जिससे मृदा पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है। अब मृदा धरातल पर प्राकृतिक तत्वों का मिश्रण होता है, इसमें जीवित और मृत पदार्थ सम्मिलित होकर पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा। मृदा की इस पोषक तत्व को प्रदान करने की क्षमता मृदा की उर्वरता कहलाती है। यानी जितना मिट्टी में पौधे, पेड़ पौधे उपयोगी रूप से उगाए जाएंगे और साथ ही साथ उनमें पेड़ पौधे उगाए जाने की जितनी क्षमता होगी वही क्षमता उस मृदा की उर्वरता, फर्टिलिटी कहलाती है। ठीक है, जैसे काली मृदा की फर्टिलिटी सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि उसमें ह्यूमस की भी मात्रा है, नमी एब्जॉर्ब करने की मात्रा है, यानी वो पानी को स्टोर अच्छे से कर सकता है। ठीक है, अब स्थानीय उच्चावच आया था, यहाँ देखिए स्थानीय उच्चावच के बारे में हमने पढ़ा था इस वाले पॉइंट पे कि स्थानीय उच्चावच का भी मृदा के निर्माण में महत्वपूर्ण स्थान होता है। अब देखिए मान लीजिए ये वाला कोई क्षेत्र है, यहाँ देखिए नीचे मैं बना रहा हूँ, ये मान लीजिए एक पहाड़ी क्षेत्र है, ठीक है, ये पहाड़ी क्षेत्र है आपका। अब यहाँ आपकी सूरज की किरण पड़ती है इस पोर्शन पे, इस पोर्शन पे नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि आप हिमालय रेंज देख लीजिए, उसके जो दक्षिणतम भाग हैं, दक्षिणतम भाग हैं वहाँ सूरज की रोशनी पड़ेगी, लेकिन जो पूर्वी भाग हैं, पूर्वी बोल रहा हूँ उत्तरी भाग हैं, वहाँ सूरज की रोशनी पड़ ही नहीं पाती। तो ऐसे में ये बताइए इस क्षेत्र में ही मिट्टी क्या होगी आपकी, ये क्षेत्र की मिट्टी क्या होगी, इस क्षेत्र की बहुत ही यहाँ पे वृष्टि छाया प्रदेश पाया जाएगा, यहाँ की वनस्पतियाँ कटीली होंगी, सदाबहार वन नहीं पाए जाएंगे। वहीं उसके हिमालय के दक्षिणी भाग पे जहाँ सूरज की किरण अच्छी पड़ रही है, तो इसमें अब सूरज की किरण की बात आई तो और कौन सा नया पॉइंट निकल के आया, और नया पॉइंट निकल के आया कि तापमान का भी प्रमुख रोल होता है मृदा के निर्माण में। ठीक है, समझ गए इतना पॉइंट। अब मृदा के मूल तत्वों की बात करते हैं कि आखिर मृदा के मूल तत्व क्या होते हैं, कैसे इनका निर्माण होता है और किन किन चीज़ों से मृदा का निर्माण हो सकता है। तो देखिए, मृदा मूलतः जिससे निर्मित होती है उसको जनक शैल कहा जाता है, यानी उसका पेरेंटल रॉक होता है। और इन पेरेंटल रॉक में कौन कौन से रॉक हो सकते हैं भाई? ग्रेनाइट हो सकता है, संगमरमर हो सकता है, स्लेट हो सकता है, ज्वालामुखी हो सकता है, उससे निकलने वाले लावा और राख हो सकते हैं, अवसादी चट्टानों से और रूपांतरित चट्टानों से मृदा का निर्माण हो सकता है। अब आप सोच रहे होंगे सर ये रूपांतरित, अवसादी, ज्वालामुखी, लावा, इन सब से मृदा का निर्माण कैसे होगा, हमें तो नहीं समझ में आ रहा है। तो मैं समझाता हूँ, सॉरी। अब यहाँ देखिए, मान लीजिए कि ये एक ज्वालामुखी है, ठीक है, इस पाइपलाइन से जो है ज्वालामुखी बाहर निकल रही है और निकलने के क्रम में दोनों तरफ धीरे धीरे लावा का जमाव हो जाता है। फिर वायु, तापमान और वर्षा से इन पर्वतों में अपक्षयन होता है। अपक्षयन मतलब टूटना फूटना, और नीचे कण बिखरते चले जाते हैं। यही धीरे धीरे बारीक होकर के लावा, ज्वालामुखी लावा से मृदा का निर्माण हो जाता है। अब बात करते हैं रूपांतरित और अवसादी चट्टानों की। ये देखो, एक चट्टान है जो काफ़ी कठोर है, धीरे धीरे इसमें टूटन पैदा हुई और यहाँ से बारीक कण आए और ये अवसाद धीरे धीरे नदियों के द्वारा उसकी घाटियों में जम गया। फिर यहाँ पे जब उत्थान हुआ तो इसमें मोड़दार पर्वत बन गए, जैसे टेथिस सागर पर क्या हुआ है, हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ है, उसमें अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं। अब ऐसे क्रम में क्या होता है, अवसादी चट्टानों में क्या सूक्ष्मजीव भी होते हैं। इस वजह से पूरे विश्व में जो पेट्रोलियम और खनिज संसाधन पाए जाते हैं वो अवसादी चट्टानों में प्रमुख रूप से आपको देखने को मिलते हैं। पेट्रोलियम, गैस, क्यों? क्योंकि जब टेथिस सागर था भारतीय उपमहाद्वीप और यूरेशिया के बीच में, तब इसमें बहुत से पशु पक्षी रहते थे, बहुत सी मछलियां रहती थीं समुद्र में। और जब उत्थान हुआ तो ये सभी मछलियां और पशु पक्षी इसमें दब गए और उन्हीं के दबाव और प्रेशर के कारण जो गलन हुआ उनमें ये पेट्रोलियम पदार्थों में परिवर्तित हो गए, ठीक है। तो ये धीरे धीरे ये जो चट्टान बना गल करके, तो ये तो था आपका चट्टान, और फिर उसके बाद इसमें टूटन हुआ और ये जो पर्वत बना वो कहलाया अवसादी। फिर अवसादी चट्टानों में भी जो रूपांतरण होगा, इनमें सूर्य के तप, जलवायु, वर्षा, इन सब चीज़ों के प्रभाव से जब इसमें टूटन होता है तो फिर फाइनली बनता है रूपांतरित चट्टान। ये चट्टानों का क्रम जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसके बारे में भी आपको बताऊँगा, ठीक है। अब बात ह्यूमस की, भाई <clears throat> ह्यूमस होता क्या है? देखो ह्यूमस कुछ नहीं, मैं आपको बता दूं कि ह्यूमस क्या होता है ना कि मान लो ये ज़मीन का एक टुकड़ा है, इसमें कुछ सूक्ष्म जीव रहते हैं। अब ये सूक्ष्म जीव क्या कर रहे हैं, मृदा के कणों को अपघटित कर रहे हैं, छोटे बारीक कण बना रहे हैं, नीचे की मृदा को ऊपर ला रहे हैं। जैसे कौन करता है ये, केंचुआ करता है, केंचुआ करता है जो किसानों का मित्र कहा जाता है, ठीक है। तो ये धीरे धीरे जो ये पोषक तत्व बढ़ते चले जाते हैं, इन्हीं को कहा जाता है आपका ह्यूमस। ये गाढ़े और भूरे रंग तथा काले रंग का जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है जिसका निर्माण वनस्पतियों और उनके जीवों के अपघटन के होता है, अपघटन से होता है। अब ह्यूमस का नेचर कैसा होता है, देखिए ह्यूमस मृदा में क्या करता है, पानी को स्टोर करने की क्षमता बढ़ाता है। अब किसी मृदा में जितना भी पानी स्टोर करने की क्षमता होगी उतना ही वो क्या होगा, उर्वर होगा, फर्टाइल होगा। तो ऐसे में अगर ह्यूमस की कमी होगी तो मृदा भी क्या होगी, उसकी उर्वरता घटती चली जाएगी, ठीक है। मृदा में ह्यूमस की उपस्थिति पौधों को संतुलित विकास के लिए सहायक होता है। अब मृदा के गठन की बात करते हैं। देखो मृदा ना विभिन्न प्रकार के कणों से बनी हुई एक श्रृंखला है, एक खंड है, जिसमें कहीं बारीक कण हैं, कहीं मोटे चट्टान हैं, कहीं टुकड़े हैं और कहीं एकदम सपाट स्थल है। तो इन सब को किन किन चीज़ों से इनका निर्माण होता है, किन किन कणों के आधार पर मृदाओं को नाम दिया गया है, वही इस स्लाइड में आप देख रहे हो, जहाँ लिखा है कि मृदा में विभिन्न प्रकार के कण पाए जाते हैं। इसके सबसे बारीक कण को क्या कहते हैं, मृत्तिका कहते हैं, जिसे कोलाइडल मृत्तिका का निर्माण होता है, जिस कणों को नग्न जिसके कणों को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। अब मृदा कणों के बढ़ते आकार के आधार पर भी मृदा को अलग-अलग नाम दिया गया है, जैसे बजड़ी मृदा, रेत मृदा, गाद मृदा, चीका, पंक, ये अलग-अलग नाम हैं उनके टुकड़ों पे आधार पर, उनके कणों के आधार पे। अगर बारीक कण है तो बिल्कुल पंक चीका कहलाएगा, गाद कहलाएगा, रेत कहलाएगा, लेकिन बड़ी बड़ी मोटी मोटी है तो बजरी कहलाएगी। जैसे आप लिंटर वगैरह लगता है घर में तो आप बजरी देखते हो, बजरी जो पत्थर के टुकड़े दिए जाते हैं, पतले पतले होते हैं, चौड़े चौड़े, वो बजरी कहलाता है, ठीक है।
अब मृदा की अम्लीयता क्या होता है भाई, ये मृदा अम्लीय कैसे होगा, क्षारीय कैसे होगा? देखो अम्लीयता का जो क्रम है ना वो हाइड्रोजन आयनों के आधार पर निर्धारित किया जाता है, ठीक है। हाइड्रोजन आयन आयनों के आधार पर, उनकी उपलब्धता के आधार पर। जैसे मृदा के विलयन में मुक्त हाइड्रोजन संकेंद्रण ही क्या कहलाता है, अम्लीयता कहलाता है। लेकिन ये मृदा को अम्लीय कब बना देता है और कब क्षारीय? तो देखो जब मृदा की उपलब्धता जो होती है हाइड्रोजन की मृदा में वो छः से कम रहे, यानी सिक्स से कम रहे तो मृदा अम्लीय मानी जाएगी, लेकिन सात रहे तो उदासीन। अब डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, उदासीन मृदा में पीएच मान कितना होता है? तो सेवन होता है। तो क्षारीय क्या होता है? अब सात से ऊपर चौदह तक पीएच मान जो पाया जाता है वो क्या कहलाता है? मृदा को क्षारीय मृदा के रूप में परिवर्तित कर देता है। लेकिन कई बार एग्जामिनेशन में आपसे पूछ लेता है कि मृदा की अम्लीयता, उसमें एसिड जो हो जाता है उसको कम करने के लिए क्या मिलाया जाता है। तो उसमें दो चीज़ देख लीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला ये कि एक तो उसमें पेड़ पौधे लगा करके दूर किया जा सकता है, दूसरा कृत्रिम रूप से जिप्सम, जिप्सम जो आता है, चूना आता है, उसका प्रयोग करके उसकी अम्लीयता को दूर किया जाता है, थोड़ा क्षारीय बनाया जाता है, ठीक है। तो मृदा की अम्लीयता को जान गए। कमेंट बॉक्स में बताइए अम्लीय मृदा का रेंज क्या होगा? सिक्स पीएच मान से नीचे, उदासीन सात और क्षारीय आठ से लेकर के चौदह तक। अब बात हम करेंगे मृदा परिच्छेदिका की। क्या होता है मृदा परिच्छेदिका? मृदा परिच्छेदिका का मतलब होता है कि मृदा के गठन, जैसे आप मिट्टी को, को ऊपर से हटाते हो कुदाल से, ठीक है, तो जब कुदाल से हटाते हो तो इस एरिया में कुछ और मृदा मिलती है, इस एरिया में कुछ और, फिर इस एरिया में कुछ और, और फिर नीचे जो है कंकड़ पत्थर मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। इन दो संस्तरों में ही मुख्यतः मृदाएं दिखती हैं, बाकी में कंकड़ पत्थर की प्रधानता होती है। जैसे यहाँ देखिए आप, ये चीज़ दिख रहा है, ऊपर मृदा दिख रही है और नीचे जो है आपको कंकड़ पत्थर दिख रहे हैं। अब इसी के पढ़ाई को, इसके पढ़ने को कि मृदा का एक हॉरिजॉन्टल कट ले लिया गया है, ये मृदा परिच्छेदिका के बारे में बताता है आपको। देखिए क्या कह रहा है स्टेटमेंट, मृदा की ऊपरी सतह से लेकर उसकी मूल चट्टानों के सभी संस्तरों यानी भाग को मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। अब मृदा की कई परत अपने कोई परत अपने ऊपर या नीचे की परतों से भौतिक और रासायनिक संगठन के आधार पर भिन्न होती है। जैसे जो संगठन ये देखो हॉरिजॉन ए यानी संस्तर ए में पाया जाएगा वो बी में नहीं पाया जाएगा, फिर सी का अलग है, डी का अलग है, ये अलग-अलग प्रकार से पाया जाता है। मुख्यतः जो ग्राउंड वाटर होते हैं ना, जो हम कल से निकालते हैं हैंडपम्प से चला करके, वो इन्हीं संस्तर सी और घ में पाया जाता है। किसमें? सी यानी ग और घ में ये देखने को मिलता है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ग्राउंड वाटर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। अब इसमें चार प्रकार के होते हैं ये, जैसे संस्तर क, संस्तर ख, संस्तर ग और संस्तर घ। ये पार्ट बता रहा है मृदा का, जो मैंने आपको यहाँ पे अभी बताया है, ठीक है। अब इसके एक एक पार्ट को हम अच्छे से समझते हैं। देखिए संस्तर क है जो ना, वो मृदा की सबसे ऊपरी परत होती है, ठीक है, जहां पौधों की वृद्धि के लिए अनिवार्य जैव पदार्थ और खनिज पदार्थ तथा पोषक तत्वों के साथ जल की उपलब्धता होती है। देखिए यहाँ जल दिख रहा है कि नहीं आपको, ये जल दिख रहा है, पेड़ पौधे दिख रहे हैं और ये सभी पोषक तत्व प्रदान करते हैं ऊपरी मृदा को। इसको ऑर्गेनिक लेयर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। फिर संस्तर ख क्या होता है, यह पहले और दूसरे के बीच का एक खंड होता है जिसको संक्रमण जोन कहते हैं, ठीक है। इससे नीचे और ऊपर दोनों से खनिज पदार्थ मिलते हैं, क्योंकि केशिकत्व की अवधारणा के तहत खनिज संसाधन ऊपर भी जाते हैं, जबकि निक्षालन की प्रक्रिया के माध्यम से खनिज संसाधन नीचे भी आते हैं। और फिर इन संस्तरों में क्या होता है, आपको देखेंगे कि खनिज संसाधन ऊपर से और नीचे दोनों से आकर के इस ख वाली श्रृंखला में बैठ जाते हैं, जो कि पेड़ पौधे, जो बड़े पेड़ पौधे होते हैं जिनकी जड़ें संस्तर ख तक पहुंचती हैं, उनके लिए सहायक होता है, ठीक है। अब संस्तर ग, इस खंड की रचना ढीली जनक पदार्थ से हुआ। अब ढीली जनक पदार्थ, अब यहाँ देखिए ये नीचे का देख रहे हैं आप, नीचे का क्रम देखिए ये कितना क्या है, कठोर चट्टानें हैं, लेकिन वहीं ऊपर देखिए चट्टानें गल रही हैं, धीरे धीरे अपक्षयित हो रही हैं। तो ये क्या है, संस्तर ग है। और इस संस्तर ग में जो चट्टान होती है थोड़ी गल जाती है, टूट फूट जाती है, तो ढीली जनक चट्टान होती है। यह परत मृदा निर्माण की प्रक्रिया की प्रथम अवस्था कहलाती है, यानी यहीं से फिर मृदा का निर्माण प्रारंभ हो जाता है और धीरे धीरे इस संस्तर से ऊपर बढ़ते हुए मृदा अपनी अलग अलग परिच्छेदिका बना लेती है। इतना पॉइंट समझ गए आप। अब लास्ट पॉइंट की बात करते हैं। डायरेक्ट इसमें सिर्फ इतना है कि संस्तर घ जो होता है मृदा का सबसे निचला परत, वो क्या होता है आपका, जनक शैल का होता है, कठोर चट्टानों का होता है। इन्हीं शैलों के काट छांट, उनके अपक्षय, अपरदन, वायु, जलवायु, तापमान, इन सब के प्रभावों से, पवनों के प्रभाव से इनमें अपक्षय होता है, टूटन होती है और फिर उनके बारीक कणों में परिवर्तित हो जाने के बाद वो धीरे धीरे मृदा का लेयर एक के बाद एक, एक के बाद एक चढ़ते जाता है। तो बताओ ये जो छोटा सा नीचे खंड था उसके ऊपर एक के बाद एक मिट्टी की लेयर चढ़ती चली गई, तो आप बताइए उसमें समय नहीं लगा होगा। तो इसलिए मृदा निर्माण के महत्वपूर्ण कारकों में समय का भी एक महत्वपूर्ण स्थान है। अब मृदा निर्माण की प्रक्रियाएं कैसी होती हैं भाई, ये कैसे मृदा का निर्माण होता है, तो देखो यहाँ, देखो यहाँ बादल दिख रहे हैं आपको, बादल दिख रहे हैं, यहाँ बारिश दिख रही है, यहाँ रिसीडुअल सॉइल दिख रहा है आपको, फिर नीचे रॉक दिख रहा है। अब यही जनक शैल हैं, इसके ऊपर अपरदन हुआ, रिसीडुअल सॉइल बने, फिर वो आगे बढ़े, फिर मड फ्लो बना। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, एक लंबी प्रक्रिया का उदाहरण है। मृदा का निर्माण अनेक कारकों पर आधारित होता है, जैसे वहाँ का उच्चावच कैसा है, जनक सामग्री कैसी है, जलवायु कैसी है, वनस्पतियाँ कैसी पाई जाती हैं, तथा सूक्ष्म जीव और समय का भी महत्वपूर्ण योगदान रहता है। अब मृदा का निर्माण चट्टानों से प्राप्त जैव पदार्थ तथा भूमि में पाए जाने वाले खनिज संसाधनों से ही होता है, लेकिन मृदा निर्माण सर्वप्रथम अपक्षयन पर ही निर्भर करती है। यानी जब तक कोई पत्थर में अपक्षयन नहीं होगा, चाहे वो पवन के माध्यम से हो, चाहे वो वर्षा के माध्यम से हो, कैसे भी हो, उसमें अपक्षय होना चाहिए, टूट फूट होना चाहिए, तभी मृदा का निर्माण हो पाएगा। ठीक है, अब इसमें एक एक चीज़ को हम पढ़ते हैं। मूल पदार्थ, इसको हम क्या कहते हैं, मूल शैल या फिर पैतृक शैल। ये क्या होता है, यह मूल शैल जो है अपक्षय शैल या मलबा का निक्षेप होता है। ठीक है, यहाँ अपक्षय लिखा हुआ है, इसको जरा सही कर लीजिएगा आप लोग, अपक्षय है ये, अपक्षय। ठीक है, मृदा का निर्माण अपक्षय पदार्थों के आकार, कणों के विन्यास तथा शैल निक्षेप के खनिज और रासायनिक संयोजन पर निर्भर करता है। ठीक है, यानी ये निर्माण जो हो रहा है मृदा का, वो कैसा पठार है, किस प्रकार के चट्टान हैं, आर्कियन हैं, गोंडवाना लैंड के हैं, ये कैसे पाए जाते हैं, तो उनके ही आधार पर फिर मृदा का निर्माण होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे दक्कन का पठार। दक्कन का पठार क्या है, ज्वालामुखी लावा निक्षेपों से बना है, आप पढ़ चुके हो। अब ज्वालामुखी लावा निक्षेप से बना है तो उसको अपक्षयन होगा, ब्लैक रॉक्स हैं तो काली मिट्टी का निर्माण होगा कि नहीं होगा। ठीक है, इसके अंतर्गत अपक्षयन की प्रकृति और उसकी दर, आवरण की गहराई, मोटाई में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। यानी इसका जब अपक्षयन होगा किसी पत्थर का तो उसकी प्रकृति कैसी है, किस प्रकार का चट्टान है, फिर उसके अपक्षयन होने का दर कितना है, यानी आज कितना अपक्षयित हुआ या फिर दस साल बीस साल के बाद एक बार टुकड़ा टूट रहा है, तो ऐसे नहीं होगा ना, लगातार उसकी दर भी मिलनी चाहिए कि वो टूटे फूटे और फिर अपक्षयन हो, फिर बारिश से, हवाओं से उसके कण बारीक हों, तब जा कर के मृदा का निर्माण होता है।
दूसरा इसमें प्रमुख रूप से है स्थलाकृति और उच्चावच। देखिए, मूल शैल की भांति ही स्थलाकृति का भी बहुत बड़ा रोल है मृदा को नियंत्रित करने में, उसके निर्माण को। देखो, मान लो कोई तीव्र ढाल है, तीव्र ढाल है तो यहाँ पे मृदा कैसी पाई जाएगी? ये देखो, ये तीव्र ढाल वाला है, यानी इस साइड वाला ये पोर्शन जो है डायरेक्ट ढलान है, जबकि इस वाला साइड जो है मंद ढाल है। तो ऐसे में ये सभी चीज़ें प्रभावित करेंगी मृदा के निर्माण पर। कैसे? देखिए, स्टेटमेंट कह रहा है आपका, किसी स्थान की तीव्र ढालों पर मृदा छिछली तथा सपाट होती है। अब बताओ, यहाँ पे मृदा रुकेगी? जब ये पूरी तरह से आप देख रहे हैं कि ये वाला जो इलाका है आपका, ये पूरा इलाका जो है डायरेक्ट है, डायरेक्ट है, यानी इसकी ढाल एकदम सीधी है, तो क्या यहाँ पे मृदा रुक पाएगी? लेकिन यहाँ पे बताइए आप, यहाँ पे ढाल मंद है तो यहाँ पे मृदा रुकेगी ना, तो यहाँ पे परत भी जम सकती है। यानी ढालों के आधार पे भी मृदा का निर्माण होता है। अगर कोई सपाट है एकदम, उसका ढाल जो है एकदम डायरेक्ट आप देख रहे हैं कि तुरंत ऊपर से हटे और नीचे आ गए, तो वहाँ मृदा का निर्माण नहीं के बराबर होता है। और अगर कुछ ढाल उसकी है भी तो उस पर बहुत पतली परत मृदा की जमती है। ठीक है, ढालों पर जहां अपरदन मंद एवं जल का अच्छा प्रभाव होता है, ठीक है, वहाँ मृदा निर्माण बहुत ही अनुकूल होती है। यानी जितना अपरदन करने के लिए मंद ढाल होगा और मंद ढाल पे ही मृदा धीरे धीरे निर्मित होकर के अपना संस्तर, अपना एक एक पार्ट बनाती चली जाएगी और जनक शैल को पूरी तरह से ढक देगी। अब समतल क्षेत्र में जो आ, मैदान क्ले मृदा पाई जाती है उसमें जैव पदार्थ के अच्छे मिश्रण होते हैं। क्ले मृदा क्या है? अब समतल मैदान में क्या है, नदियाँ पाई जाती हैं, नदियों मिट्टी के कण से मिल करके एकदम नमी युक्त मिट्टी कर देती हैं और उनको एकदम चिपचिपा कर देती हैं, उनको क्ले युक्त मृदा कहा जाता है। जबकि पर्वतीय क्षेत्र को देखा जाए तो उसके वृष्टि छाया प्रदेशों में अलग प्रकार की वनस्पति और मिट्टी पाई जाती है। वृष्टि छाया प्रदेश यानी जहाँ बारिश कम होती हो और सूरज की किरण ज़्यादा ना पहुँचती हो, तो ऐसे में उस क्षेत्र की वनस्पतियाँ कटीली होंगी, वहाँ की मिट्टी क्या पाई जाएगी, लाल और पीली मृदा पाई जाएगी। जैसे पश्चिमी घाट का जो पश्चिमी हिस्सा है वहाँ लैटेराइट मृदा पाई जाती है, वहाँ पे अच्छे खनिज संसाधन भी हैं और वनस्पतियाँ भी हैं। जबकि वहीं पठारी क्षेत्र के पूर्वी साइड में कटीले वन पाए जाते हैं, लाल और पीली मृदा की प्रधानता है। अगला प्रभाव है आपका जलवायु का। अब जलवायु भी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझाया, जितनी अच्छी बारिश उतनी अच्छी वनस्पतियां, लेकिन मृदा के पोषक तत्व निक्षालित होकर नीचे चले आएंगे। लेकिन जहां बारिश कम है, पोषक तत्व की मात्रा बनी हुई है, वहाँ पे ह्यूमस और सूक्ष्म जीव जो है तेज़ी से चीज़ों को खा के समाप्त नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पे ह्यूमस अच्छा होगा, वहाँ पे पोषक तत्व अच्छे होंगे। लेकिन जहाँ आर्द्रता, तापक्रम, मौसमी, दैनिक, ये सभी परिवर्तन जो हैं तापमान के, वो सभी मृदा के निर्माण को प्रभावित करते हैं। अब बताओ जहाँ तापमान सबसे ज़्यादा है वहाँ क्या भौतिक परिवर्तन होगा या रासायनिक परिवर्तन होगा? आप देखोगे हवाएं तेज़ चल रही हैं तो आप देखते हो रेगिस्तान में क्या होता है, हवा तेज़ चलती है, तेज़ धूप होता है, तो क्या करता है, पवनें अपरदन करती हैं चट्टानों का, काटती हैं, जिसमें मशरूम रॉक फेमस होगा। जा करके आप सर्च करिएगा मशरूम रॉक किसे कहते हैं। ये क्या हुआ ना, ये चट्टान एक ही जैसी थी, लेकिन इन एरियाओं को हवाओं ने क्या कर दिया है, काट दिया है और इसके नीचे निच्छालित कर दिया है, तो यहाँ मृदा का निर्माण हुआ है। ठीक है, ऐसे ही जहाँ बारिश हो रही है, ह्यूमिडिटी अच्छी है, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे आप पोषक तत्वों की प्रधानता देखोगे, पेड़ पौधों की प्रधानता देखोगे। ठीक है, फिर उसके बाद आ जाते हैं आपके जैविक क्रियाओं क्रियाएं जो प्रभावित करती हैं। अब यहाँ आप देख रहे हो मैप में देखिए, यहाँ फोटो देखिए आप, यहाँ देख रहे होंगे आप, यहाँ देखिए केचुए पाए जा रहे हैं, अलग-अलग वॉर्म्स पाए जा रहे हैं, निमेटोफोर्स हैं, फिर उसके बाद आप देखोगे फंजाइज हैं। ये सभी क्या करते हैं, मृदा के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये कार्बनिक पदार्थों को कार्बनिक फॉर्म में बदलते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। जैसे राइजोबियम बैक्टीरिया का आपने नाम सुना, ये क्या करता है, क्योंकि पौधे डायरेक्ट एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन तो ले नहीं सकते, तो ये बैक्टीरिया हेल्प करता है उनका। ठीक है, हेल्प करके क्या करता है, हेल्प करके ये उनको ऐसी क्रियाओं में बदल देता है कि वो नाइट्रोजन नाइट्रेट के फॉर्म में हो जाता है और फिर पौधे इनसे अवशोषित करते हैं नाइट्रेट, डायरेक्ट नाइट्रोजन नहीं ले सकते। ठीक है, तो देखिए स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि जैविक प्रक्रियाओं के अंतर्गत विभिन्न विभिन्न सजीव जीव प्रकृति में विद्यमान जैविक और अजैविक घटकों के साथ अभिक्रिया करते हैं। बिल्कुल सही बात है, ये सजीव और निर्जीव आपस में मिलके एक दूसरे से क्रिया करते हैं और फिर मृदा का निर्माण होता है। मृदा में उपस्थित जैव पदार्थ जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण तथा नमी धारण करने की क्षमता आदि प्रक्रियाओं में भी सहायक होते हैं। ठीक है, अब ये बताइए जो केचुआ पाया जाता है मिट्टी के अंदर, वो अगर ना हो तो बारिश के दिनों में वो मिट्टी को कुतर कुतर के बाहर करता है, फिर ऊपर नीचे करता है, तो स्वतः जुताई भी कर देता है उसका। ठीक है, स्वतः खेत क्या होंगे आपके, लगेंगे कि वापस से उसमें कोई ट्रैक्टर चला हुआ है और वो सारी चीज़ों को, मिट्टी को बहुत बारीक कर देते हैं। ठीक है, तो केचुए भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अब है आर्द्र, उष्ण और भूमध्यरेखीय जलवायु में।
बैक्टीरियल वृद्धि और क्रियाएं बहुत तीव्र होती हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा बारिश उतनी ज़्यादा वनस्पतियां, उतने ज़्यादा जीव जंतु, और उतने ही ज़्यादा जीव जंतु तो जो चीज़ें मृत रूप से गिरेंगी धरती पर वो उसको तेज़ी से अपघटित करके समाप्त कर देते हैं और मृदा में ह्यूमस की मात्रा को कम कर देते हैं, क्योंकि वो स्वयं भी उसको खाते जाते हैं। ठीक है, अब बैक्टीरिया तथा मृदा के जीव हवा से गैसीय नाइट्रोजन तो प्राप्त करते हैं और उसका रासायनिक रूप में परिवर्तन करके, अभी मैंने बताया क्या करते हैं, नाइट्रेट में बदल देते हैं, जैसे राइजोबियम नामक बैक्टीरिया, और फिर पौधे ये नाइट्रेट फॉर्म को ग्रहण करते हैं। ठीक है, समयावधि सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है मृदा निर्माण का। अब यहाँ देखो ज़रा आप चित्र में, यहाँ देखो सबसे पहले मांस और लाइकेन जमा इस बड़े चट्टान पर, फिर ये मांस और लाइकेन धीरे धीरे आगे बढ़े और आगे बढ़ करके धीरे धीरे मिट्टी के कण इनमें समा रहे हैं। अब फिर ये अपघटित होंगे, अपक्षालित होंगे, इसमें पेड़ पौधे जन्मेंगे। अब इनकी जड़ें इनको तोड़ेंगी, तोड़ करके छोटे छोटे कणों में बदलेंगी। फिर उसके बाद पेड़ पौधे और बड़े हो रहे हैं। अब उसके बाद यहाँ क्या हो रहा है, मृदा का अलग अलग प्रोफाइल बन रहा है। यहाँ देखो A horizon soil, B horizon यानी संस्तर बोलते हैं इसको, पार्ट्स, सी होरिजन, ठीक है। तो ये सभी निर्माण किए। तो बताओ क्या तुरंत ऐसा हो जाएगा, किसी चट्टान को तोड़ करके तुरंत पवने और जलवायु वर्षा वहाँ पे मिट्टी बना देगी? नहीं, एक लंबी समयावधि लगती है। वही चीज़ ये कह रहा है कि मृदा के निर्माण में कालावधि का भी महत्वपूर्ण स्थान है। मृदा निर्माण की प्रक्रिया में लगने वाली अवधि मृदा की परिपक्वता, उसके प्रोफाइल के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नदी के तट से दूर पाई जाने वाली मिट्टी मृदा संरचना में परिपक्व होती है। ये क्या कह रहा है भाई? अब देखिए क्या होता है कि ये मान लीजिए नदी चल रही है, ये अपने द्वारा लाए गए अवसादों को निक्षेपित कर रही है, तो यहाँ पे लगातार वो निक्षेपित करेगी, तो इस इलाके में तटीय क्षेत्रों में नवीन मृदा पाई जाएगी जिसका कोई भी अपना संस्तर नहीं बनेगा, part one, part two, part three. लेकिन जैसे जैसे नदी से दूर क्रम बैठेगा ना, नदी से दूर होती जाएंगी ये सारी चीज़ें, तो इस तरह क्या होगा कि नदियों से दूर जो मृदा पाई जाएगी उनमें संस्तर ए, संस्तर ए, फिर संस्तर बी और संस्तर सी का निर्माण आप देखोगे। ठीक है, अब एक सामान्य जानकारी जो अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 दिसंबर को। आगामी परीक्षाओं के लिए आपका ये जानना ज़रूरी है कि इसकी थीम क्या रखी गई है, तो अभी 5 दिसंबर आएगा अगले महीने में, तो आप देख सकते हो कि 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस का कौन सा थीम रखा गया है। तो मृदा निर्माण, उसकी प्रक्रिया, कैसे मृदा निर्मित होती है, समय, जलवायु, वर्षा, ये सब चीज़ें आप शायद अब अच्छे से समझ गए होंगे। अब अगली क्लास में हम बात करेंगे मृदा के महत्वपूर्ण प्रकार के बारे में, और उसमें कोशिश करूंगा कि ये पेन टैब भी सही हो जाए ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि लिख यहाँ रहा हूँ और कहीं और जा रहा है। तो हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पे लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। हमेशा ये कविता अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद रखिएगा, आपको संबल मिलेगी, ताकत मिलेगी जब भी आप हारने का महसूस कर रहे होगे, एक नई ऊर्जा का संचार होगा और आप वापस से अपने संघर्ष और अपनी सफलता प्राप्ति के लिए निकल पड़ोगे। तो चलिए आज की इस क्लास में इतना ही। उम्मीद है आपको Result Mitra का यह प्रयास पसंद आ रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।